हेलो दोस्तों आज हम जबलपूर सिटी के बारे में जानेंगे। जबलपूर सिटी भारत के मत्यवर्देश राज में नर्बद नदी के टट पर इस्ती थे। एक प्रचलित सिद्धान्द के अनुसर जबलपूर का नाम जबाली रिसी के नाम पर पड़ा जो नर्बद नदी के टट पर तफस्या करते थे। अर्भी भासा में जवाली का अर्थ क्रिनेट फत्तर या विसाल फत्तर होता है जो इस छेत्र में आम थे। जबलपूर मत्यवर्देश का एक मात्र फूर्फू प्रसासनिक और द्योगिक और वैपारिक केंद्र है। यहां की लिटरेसिटी रेट एटी टू फॉइंट वन त्री परसेंट होने के साथ ही भारत का एक प्रमुक सिच्चा केंद्र भी है। यहां पर 86.75% हिंदु, 8.27% मुस्ली, 1.37% जयन, 0.94% क्रिस्टियन, 0.24% सिक्र, 0.18% कुद्धिस्ति और 0.85% अधर्स अन्य प्रमुक लुक रहते हैं। यहां सर प्राकतिक रूप से बहुत खुबसूरत है। चावलपूर रोड, रेल और येर दौरा इंडिया के सभी हिस्सों से जुड़ा हुआ है। प्राकतिक रूप से जुड़ा हुआ है। प्राकतिक रूप से जुड़ा हुआ है। वल नसी, दमो, सागर, नाधपूर, घूपाल, जैपूर, कोटा, राइपूर, इलावाद, प्लासपूर और एंडियूर से जुड़ा हुआ है। एनश्ठटी इसे इलावाद, लखनों से जुड़ा है। और एनश्ठटी पूर इसे कांपू से जुड़ता है। एयर, जवलफूर एयरपोर्ट, जिसे डोमना एयरपोर्ट के नाम से भी जना जाता है। सहर के सेंटर से लेकर दगभग 25 किलोमेटर की दूरी पर यह इस्तित है। यहां से आप दिल्ली, पूने, मुंबई, बिलासपुर, इंदौर, हैदरबाद और बैंगलूरू के लिए प्लाइट कर सकते हैं। और रेल, जवलफूर रेल स्टेशन, 10 ट्रेक और 6 फ्लेटफॉर्म वाला रेलवे स्टेशन है। यह इंडिया का वन आप दा वन आप दा बिजी एस्ट रेलवे स्टेशन है। यह रेलवे स्टेशन के साथ इंडियन रेलवे की वेस्ट सेंटरल जोन की डिविजन भी है। यह रेलवे स्टेशन के साथ रेलवे स्टेशन के साथ रेलवे स्टेशन है।